ऑल राइट, gate 2022 के लिए वीडियो बना रहा हूँ और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहले मैं आपके साथ एक चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ। बहुत सारे क्लासेस अभी नया नया स्कीम लेके आ सकते हैं कि इंडिया लेवल पे आप कहाँ पे लाइक करते हो, आपका रैंक क्या है, मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, पर वो सब की आपको ज़रूरत नहीं है अगर आपके पेपर के लिए सिर्फ 10 दिन अभी बाकी है। आपको मॉक टेस्ट देना रोकना होगा और कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है सर। 100 लोग 100 के अंडर आ पाएंगे तो इसका मीनिंग ये नहीं कि बाकी लोग जो 100 के अंडर नहीं आ पाए उनका ज़िंदगी बर्बाद हो गया gate exam प्रिपेयर करके। आई आई टीज़ में भी बहुत अच्छे अच्छे स्पेशलाइजेशन है सारे ब्रांचेस के लिए और वहाँ पे भी आप एम टेक करके एक बहुत ही तगड़ा पैकेज एक्सपेक्ट कर सकते हो। पर इस माइंडसेट के साथ आप वहाँ तक नहीं जा पाओगे कि मैं अभी कैसे करूँगा, अभी मेरा लाइफ ख़त्म होने वाला है, अभी मैं बहुत डेंजर सिचुएशन में हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि gate exam की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कॉन्सेप्ट टेस्ट नहीं हो रहा है सर। हो सकता है कि आपसे इंटेलिजेंट स्टूडेंट को भी आप हरा सकते हो इस पेपर में अगर आप काम रहना सीख जाओ। आपने अभी तक जितना भी प्रिपरेशन किया है, अगर आपने 80 मार्क का भी प्रिपेयर किया है, उसमें से 60 मार्क्स भी अगर निकाल पाओगे, 50 मार्क्स भी निकाल पाओगे तो भी बहुत बड़ी बात है। ठीक है, कुछ लोग पूरा सिलेबस कंप्लीट करके अच्छे कॉन्सेप्ट्स होके भी वो अपना डर के कारण या फिर ओवर कॉन्फिडेंस के कारण पेपर ख़राब कर देते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ इंटेलिजेंस चेक नहीं किया जा रहा है, आप किस तरह से काम रह सकते हो, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ सकते हो बिना प्रेशर लेके, ये सारा चीज़ भी आपका टेस्ट किया जा रहा है। ठीक है, 3 घंटे में जो सबसे बेटर परफॉर्म करेगा, सबसे कम मिस्टेक करेगा, कुछ अंदाजुंदी भगवान के भरोसे ऑप्शन नहीं टिक मार्क करेगा, उसका gate exam में बहुत ही तगड़ा रैंक आएगा। हो सकता है कि आपसे भी बहुत लोगों ने कॉन्सेप्चुअली तगड़े थे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन भी सॉल्व किए पर उनके बहुत नेगेटिव भी हो गए, पर आपने कम क्वेश्चन सॉल्व किए, आपको जितने आते थे पर एक्यूरेटली सॉल्व कर दिए सब कुछ, तो आपका बहुत ही तगड़ा रैंक आएगा उस इंसान से भी जिसने आपसे ज़्यादा मेहनत की थी। तो आपको क्या करना है सर, आपके एक्यूरेसी पे फोकस करना है। अभी तक आपने जो भी मिस्टेक्स किए थे, जो भी कैलकुलेशन मिस्टेक किया था, जो भी काइंड ऑफ मिस्टेक्स किए थे, उन चीज़ों को आपको याद करना है कि मैं ऐसे काइंड ऑफ मिस्टेक्स अपने gate exam में तो पक्का नहीं करूंगा। और इस लास्ट के 10 दिनों में आपको अपने मेन नोट्स पे फोकस करना है। 10 के 10 सब्जेक्ट अपने मेन नोट्स से रिवाइज करने की कोशिश करो, वो आपको कॉन्फिडेंटली पेपर में जाने के लिए हेल्प करेंगे और क्वेश्चन आपको ज़्यादा सेंस बनाएंगे वहाँ पे। और कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे नहीं बनता है, अगर आपको लग रहा है कि मैं इतनी मेहनत किया हूँ और वहाँ पे मेरे से क्वेश्चन ही नहीं बन पाया, तो वहाँ पे तो अननोन क्वेश्चन है, आपने इतनी मेहनत की है, कुछ लोग तो अब तो माइंडसेट भी खो दिए हैं। अगर आपने प्रिपरेशन की, अभी तक आप प्रिपरेशन कर रहे थे, अगर आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, इंडिया में मैक्सिमम लोगों से क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं, रिलेटिव परफॉर्मेंस है। जो सबसे स्ट्रॉन्ग माइंडसेट के साथ जाएगा अगर आपका सुबह का पेपर है तो आपको रात को सोने की आदत होनी चाहिए और सुबह जल्दी उठने की आदत होनी चाहिए। अगर आपका दोपहर का पेपर है तो आप अभी आप आदत लगाओ कि आपको लेट भी उठोगे तो भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है आपके लिए, ठीक है। और इतनी ज़्यादा चीज़ें कि अगर मेरी नींद पूरी ना हो पाई तो, या फिर अगर मैं सुबह रात भर सो ही नहीं पाया तो, तो मैं मेरा पेपर ख़राब कर दूंगा क्या, ऐसा माइंडसेट तो बिल्कुल भी मत रखो। हो सकता है कि बहुत लोग सो ही ना पाए क्योंकि यही मेजोरिटी की रियलिटी होगी। मैं भी दो तीन बजे तक जग रहा था और उसके कारण मैंने अपना प्रिपरेशन पूरा स्पॉइल नहीं कर दिया एक साल का, मेरा पेपर ख़राब करके नहीं आ गया। अगर कहीं घूमने जाना है या फिर कोई एक्टिविटी करने जाना है, पिकनिक को जाना है, तभी भी हमें नींद नहीं आती थी, फिर भी हम नेक्स्ट डे जाके इंजॉय करते थे। ये छोटी छोटी चीज़ों से आपके पेपर ख़राब नहीं होना चाहिए, इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग माइंडसेट रखो, माइंडसेट अच्छा रखो, कुछ भी हो जाए मैं उस तीन घंटे में अपने आप को फ्रेश फील करा सकता हूँ, ऐसा माइंडसेट रखो। वो आपको हेल्प करेगा उस टाइम पे वैसा रिस्पॉन्स करने के लिए। जो कमज़ोर माइंडसेट के साथ जाएगा कि मेरे साथ ऐसा होगा तो क्या होगा, मेरे को कोरोना वायरस हो गया तो मैं क्या करूँगा, वो बहुत ही डर डर के जाने वाला है, उसका पेपर शायद से ख़राब भी हो सकता है। कुछ भी हो जाए उस दिन मेरे से ये तीन घंटे कोई छीन नहीं सकता, और मैं तीन घंटे में बिल्कुल भी अपना जो भी मेरा बेस्ट था वो मुझसे कोई छीन नहीं सकता। जितना मेरे लिए रखा गया है चीज़ वो मैं लेकर ही आऊँगा घर पे, ये मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आपसे। मैं एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि अगर आपका सिक्सटी मार्क्स का प्रिपरेशन हो गया तो आप फर्स्ट रैंक कैसे निक-, निकाल पाओगे। मैं एक्सपेक्ट उतना करता हूँ कि आपका जितने भी मार्क्स का प्रिपरेशन हो गया है, जो भी आप पोटेंशियल रखते हो वो आपसे कोई छीन ना सके, ऐसा माइंडसेट आपको रखना है, ठीक है। gate exam बहुत लोग की लाइफ चेंज करेगी, बस आप पे है कि वो आप किसी और को मौका देना चाहते हो या फिर वो मौका आप अपने आप से छोड़ना नहीं चाहते हो। चाहे आपकी नींद पूरी ना हो, चाहे आपका प्रेशर आप फील कर रहे हो, कुछ भी फील कर रहे हो, उस तीन घंटे के बारे में सोचो कि मैं उस तीन घंटे में अपने आप को कैसे काम रख सकता हूं। दुनिया बदल नहीं जाएगी, ठीक है। अभी आप अस्सी साल के नहीं हो, अभी आप सत-, सेवेंटी साल के नहीं हो कि आप रिटायर होने हो गए हो और अभी आप कैसे सक्सेसफुल हो गए आपको समझ में नहीं आ रहा है। मैकडोनल्ड्स के फाउंडर बहुत ही अपने लेट एज में सक्सेसफुल हुए, के एफ सी के फाउंडर अपने बहुत लेट एज में सक्सेसफुल हुए हैं। एक एग्जाम फेल होने से कुछ प्रॉब्लम नहीं हो जाएगा, पर फेल उस रीज़न से हो गए कि मैं प्रेशर बहुत ज़्यादा ले लिया, मेरी नींद पूरी ना हो पाई, तो बहुत ज़्यादा रिग्रेट फील करोगे। इन रीजंस के कारण हमें फेल नहीं करना है अपना पेपर, हमारा अपना परफॉर्मेंस ख़राब नहीं करना है। मैं सिर्फ उसी रीज़न के लिए फेल होने के लिए रेडी हूँ कि मेरे से क्वेश्चन बन नहीं सकते थे, मैंने उस लेवल की प्रिपरेशन नहीं की थी, इसलिए मेरा पेपर स्पॉइल हो गया। मैं प्रेशर के कारण, डर के कारण या फिर मैं अपने माइंडसेट के कारण अपना पेपर बिल्कुल भी स्पॉइल नहीं कर सकता, क्योंकि जो चीज़ मेरे लिए रखी गई है वो मैं किसी और को दे नहीं सकता।
फिट करो अपने दिमाग में, ठीक है। और आगे भी आपके लिए अपॉर्चुनिटी है एमटेक के थ्रू, बार्क के थ्रू, ऐसे बहुत सारे एमटेक के प्रोग्राम्स हैं, ट्रिपल I T Hyderabad के हैं, बिट्स के हैं, जो अलग से अपना रिटर्न टेस्ट भी लेते हैं। तो कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है, सक्सेसफुल होने के लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं। पर मैं चाहता हूं कि आपके लिए जो चीज़ रखा गया है वो किसी और के लिए मत करो। प्रेशर फील करना किसी और के लिए काम करना होगा, अपने लिए काम करो। मैंने ज़ीरो मिस्टेक्स किए थे, ठीक है। मैं इतना स्ट्रांग माइंडसेट रखता हूं कि मैं अपने आप को बोल सकता हूं कि मैं ध्यान से क्वेश्चन पढ़ूंगा, सारी चीज़ें बहुत ही केयरफुली करूंगा, बिल्कुल भी केयरलेस नहीं रहूंगा, ताकि मेरे कोई मुझे बहाना नहीं बनाना gate exam से बाहर आकर, ठीक है। मैं वो सारी सिचुएशंस पहले ही अपने आप को समझा दूंगा कि मुझे ऐसे सिचुएशन में ऐसा करना है। पांच क्वेश्चन नहीं बने, मेरे से नहीं बने तो इंडिया में किसी से भी नहीं बनेंगे, कोई वरी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्योंकि हो सकता है पेपर का डिफिकल्टी बहुत ज़्यादा हो। याद रखो मेरी ये सारी चीज़ें। अगर आपका कोई फेवरेट क्वेश्चन आप बना नहीं पा रहे हो जो आप हमेशा बनाते थे, हो सकता है कि वहां पे वैसे ही उलझाया हुआ हो, वो क्वेश्चन कोई भी नहीं बनाने वाला था, वो सिर्फ टाइम वेस्ट करने के लिए वहां पे रखा गया था, ठीक है। आपसे नहीं बना, किसी से नहीं बनेगा, स्किप करके आगे जाने की कोशिश करो। तो मुझे इतना ही बताना है। अभी मॉक टेस्ट देना रोक दो अगर आपके पेपर में सिर्फ दस दिन बाकी है, और मेन नोट्स रिफर करना स्टार्ट करो और अपने मिस्टेक्स सोचो कि आपने क्या क्या मिस्टेक्स की अभी तक मॉक टेस्ट में। और किसी स्कीम में आओ मत अभी कि मैं अभी आपको इंडिया लेवल पे आपका रैंक बताने वाला हूँ, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपको मुझे फॉलो करना है Instagram पे, मेरा Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है आप मुझसे शेयर कर सकते हो, मैं वो प्रॉब्लम्स पढ़ के उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then.